हेलो गाइस, तो कैसे आप सभी लोग, welcome back to the other game play video. तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं ark Survival Evolved. तो जी हाँ भाई लोगों, मेरे को पता है कि मैं ark Survival Evolved की वीडियोस काफ़ी दिनों बाद डाल रहा हूँ एंड काफ़ी ज़्यादा भाई लोग तो मेरे से कंप्लेन कर रहे थे कि तुम ark Survival Evolved को टोटली भूल चुके हो एंड मे बी आप ओनली अब व्यूज़ के पीछे भाग रहे हो, तो इसलिए आप regular last day rule survival का वीडियोज़ अपलोड कर रहे हो। तो गाइस जैसे ही मैंने अपने आप को सेल्फ एक्सप्लोर करा तो डेफिनेटली गाइस मेरे को पता चला, जी हाँ गाइस मैं लास्ट डे का वीडियोस इसीलिए अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को व्यूज़ चाहिए। तो चलिए गाइस सबसे पहले तो मैं आपको उसके लिए सॉरी बोलना चाहता हूँ गाइस। अब डेफिनेटली मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि ark Survival Evolved का वीडियोस डेफिनेटली गाइस दो दिन बाद या फिर तीन दिन बाद हंड्रेड वन परसेंट आएगा। एंड गाइस अब से इस वीडियो इस चैनल में ओनली एक वीडियोस एक दिन में आएगा, मे बी वो आर्क का हो सकता है, लास्ट डे का हो सकता है या फिर कोई और नई गेम्स जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा भाई लोगों ने नाम सजेस्ट करे हैं, जैसे ब्रॉल स्टार हो गया, अपन का क्लैश ऑफ क्लैंस हो गया। तो गाइस वो तो आगे हम करेंगे स्टार्ट। तो डेफिनेटली गाइस, और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं गाइस Dung beetle को टेम, जैसे कि आप लोगों ने पिछला वीडियोस में देखा होगा जहाँ पे हमें क्वार्ट्जल दिखा था अपने सर्वर में, वो भी पहली बार। तो गाइस डेफिनेटली वहाँ पे मैं हंटर केव मैंने ऑलमोस्ट पूरा एक्सप्लोर कर लिया था। तो गाइस वहाँ पे मेरे को कहीं भी Dung beetle नहीं मिला। पर गाइस यहाँ पे जब मैं हंटर केव करने के लिए गया था तो गाइस वहाँ पे मेरे को एक Dung beetle दिखा एंड वहाँ पे गाइस मैं एरोनोज वगैरह से मर चुका था। तो डेफिनेटली गाइस यहाँ पे मैं अपने बेस में स्पॉन हुआ। तो गाइस यहाँ पे से मैंने जो भी मेरे को एसेंशियल सामान चाहिए था Dung beetle को टेम करने के लिए, जैसे कि गाइस अपन का हो गया स्पॉइल मीट हो गया एंड थोड़ा सा आर्मर, जो कि गाइस वहाँ पे मेरे को टाइटन बोआ, ऑर्थो एंड एरिनोज मिलते, तो गाइस उनसे बचने के लिए मेरे को एटलीस्ट यार आर्मर चाहिए था। तो गाइस यहाँ पे मैंने चिंटिन का आर्मर बनाया है। तो मेरे को ऐसा लग रहा था गाइस चिंटिन हमें वहाँ पे जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं उनको मारने से मिलता है। तो मैंने डिसाइड करा यार जब हमें इनके इनको मारने से चिंटिन मिल रहा है तो डेफिनेटली गाइस अगर हम उसका आर्मर बनाते तो हम उनसे भी थोड़ा बहुत तो कैसे नहीं सेफ होंगे। तो गाइज यही सोच के मैंने वो चीज़ बनाई, पर गाइज वो चीज़ काम करती है या नहीं करती है वो तो आगे से आगे पता चलेगा। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नया है एंड जिसने भी गाइज अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं करा तो प्लीज़ भाई लोगों चैनल को कर लीजिए Subscribe एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मैं हंटर केव में पहुँच चुका हूँ। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे मेरे को एरिनोज दिखा है एंड गाइज यहाँ पे एक चीज़ तो काफ़ी अच्छी हुई कि एरिनोज ने गाइज अपना स्पाइडर मेरे ऊपर फेंका। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइज एरिनो का जो स्पाइडर है एंड वो मेरा चिंटिन के आर्मर में गाइज डेफिनेटली कुछ भी असर नहीं कर रहा है। तो गाइज यहाँ पे मेरे को लगा कि थोड़ा सा ये आर्मर कुछ ना कुछ गाइज है इसमें जो मेरे को यहाँ पे थोड़ा सा बच चुका हूँ। तो गाइज यहाँ पे मेरे को ऑर्थो दिखा, जिससे गाइज मैं बहुत ही ज़्यादा डरता हूँ। एंड यहाँ पे गाइज ये ऑर्थो जो है वो एक्टिव है। एंड यहाँ पे गाइज ये ऑर्थो ट्वेंटी लेवल का है। अगर गाइज अगर पचास साठ लेवल को होता तो डेफिनेटली यार यहाँ पे मेरा सर्वाइव करना इम्पॉसिबल था। तो गाइज यहाँ पे जो मेरे को Dung beetle दिखा था गाइज यही लोकेशन में दिखा था, पर यहाँ पे गाइज अब Dung beetle नहीं है। तो यहाँ पे गाइज मेरे साथ जो है वो बहुत बड़ा स्कैम हो चुका है। तो सबसे पहले गाइज ऐसे करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ। मैं भी यार Dung beetle इस बार तो गाइज मैं डेफिनेटली 100% टेम करके जाऊँगा ही। एंड आपको गाइज वीडियो में दिखाऊंगा मेरे को आज Dung beetle टेम करा है मैंने। तो गाइज यहाँ पे से तो गायब हो चुका है Dung beetle. तो मैंने डिसाइड करा चलो यार एक बारी अंदर जाके चलते हैं जहाँ पे आर्टिफैक्ट होता है। तो गाइस जैसे मैं अंदर गया तो यहाँ पे गाइस काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का टाइटन बोआ था। तो गाइस उसको मारने का डिसाइड करा। जैसे गाइस उसने मेरे को, मैंने एक को मारा, तब तक गाइस दूसरे ने जो है उसने मेरी हेल्थ इतनी ज़्यादा कम कर दी थी। एंड यहाँ पे गाइस जो मेरा ट्रोपोस लेवल था वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया था, तो उससे बचना तो गाइस इम्पॉसिबल था। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस कि मैं हो चुका हूँ अनकॉन्शियस। एंड यहाँ पे गाइस मैं I think मर चुका था, वाला पार्ट मैंने ऑलरेडी कट कर दिया है। तो मैंने गाइस यहाँ पे डिसाइड करा कि चलो फटाफट से अपने यहाँ पे जो मैंने बैग लगा के रखा है उसमें स्पॉन होते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैंने सारे टाइटन बो को तो ऑलरेडी किल कर लिया है। एंड जितना भी गाइस यहाँ पे चिंटिन वाला आर्मर है वो मैं अपने में इक्विप्ट कर लूँगा। तो गाइज़ यहाँ पे ऑलमोस्ट मैंने जो अपना आर्मर था वो इक्विप कर लिया। एंड गाइज़ यहाँ पे मेरे को काफ़ी ज़्यादा एरिनोस दिखे। तो गाइज़ जैसे मैं यहाँ पे ये एरिनोस को मारता हूँ तो गाइज़ उसके साथ में क्या चीज़, जिस चीज़ का गाइज़ मैं काफ़ी दिनों से वेट कर रहा था एंड मेरे को वो चाहिए ही था, क्योंकि गाइज़ मेरे को Farming करनी है। तो Farming में गाइज़ जो Dung beetle होता है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, तो इसलिए गाइज़ मेरे को चाहिए था Dung beetle. तो जैसे गाइज़ मैंने इन एरिनोज को क्लियर करा तो यहाँ पे गाइज़ आगे जाते ही मेरे को Dung beetle मिल गया, वो भी काफ़ी ज़्यादा ईजीली। तो गाइज़ ये जो हम Dung beetle को टेम करते हैं वो पैसिव टेम करते हैं, उसको गाइज़ ट्रैंक्स एरोस से आपको अनकॉन्शियस नहीं करना पड़ेगा। अगर गाइज़ आप ट्रैंक्स एरोस मारोगे तो डेफिनेटली वो मर जाएगा। तो यहाँ पे गाइज़ मैं चेक करने लगा था एंड वो देख सकते हो गाइज़, ये देखो जिस चीज़ को गाइज़ मेरे को इतने दिनों से वेट था तो गाइज़ वो तो अपन के सामने है। And guys use smoothing balm for faster tame. तो गाइज अगर मैं इसको स्मूथिंग बाम खिलाकर टेम नहीं करूंगा तो डेफिनेटली गाइज इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। एंड स्मूथिंग बाम तो गाइज मेरे को ईजिली मिल भी जाता है। तो ऐसे करते हैं गाइज फटाफट से इसको स्मूथिंग बाम खिलाएं या ना खिलाएं। तो ऐसे करते हैं गाइज अभी स्मूथिंग बाम नहीं खिलाएंगे एंड यहाँ पे वेट करते हैं गाइज कि कब तक इसको हंगर लगता है कि हम अपना नेक्स्ट बाइट इसको खिला सकें। तो देखते हैं गाइस कि कितने देर में इसको भूख लगेगी।
तो गाइज एक स्पॉइल मीट से इसमें टेमिंग इफेक्ट जो चल रहा है वो 15 का चल रहा है। तो मे बी गाइज इसको अराउंड 6 स्लाइसेस देनी पड़ेगी स्पॉइल मीट की, जो कि guys I mean time consuming होगा। तो 10 से 15 मिनट तो गाइज डेफिनेटली इसको टेम करने में लगने वाला है। तो ऐसे करते हैं गाइज स्मूथिंग बाम यूज़ कर दें। मेरा तो मन गाइज वही कर रहा है कि स्मूथिंग बाम मैं यूज़ कर लेता हूँ। तो चलो यार ऐसे करते हैं, स्मूथिंग बाम ही खिला लेते हैं यार इसको। तो फाइनली गाइज यहाँ पे देख सकते हो आप, मैंने उसको ऑलरेडी स्मूथिंग बाम खिला दिया है। अब जैसी गाइज इसमें भूख लगती है इसको, तो देखना कि ये टेम हो पाता है या नहीं हो पाता, वो तो गाइज आगे देख के पता चलेगा। तो अभी हमें तो गाइज थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। लिटरली गाइज इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेरे को कभी किसी क्रिएचर्स को टेम करने में नहीं लगा है जितना गाइज मेरे को Dung beetle को टेम करने में लगा। अबे लग जा, कितना खाया है इसने खाना अभी तक गाइज इसको। फाइनली गाइज यहाँ पे इसको भूख तो लग चुकी है। तो जी हाँ गाइज यहाँ पे हमारा जो Dung beetle है वो टेम हो चुका है। तो चलिए अब इसको फटाफट से ऐसे करते हैं गाइज, हम बाहर लेके चलते हैं। एंड वहाँ पे से तो गाइज मैं अपना जो पैटर्न डोन है उसको लेके चले जाऊँगा। पर गाइज यहाँ पे मैं इस क्रिएचर्स को क्यों नहीं छोड़ रहा हूँ, अगर यहाँ पे मैंने छोड़ा और ऑर्थो टाइटन बोआ अगर यहाँ पे गाइज गलती से भी स्पॉन हो गए या फिर एरिनोज, तो डेफिनेटली गाइज वो इसको मार देंगे। तो मैंने डिसाइड करा है इसको सबसे पहले तो गाइज मैं पकड़ के अपने साथ बाहर लेके जाऊंगा। पर गाइज वो बाहर तो हम बाद में जाएंगे, सबसे पहले गाइज मैं जो है वो आर्टिफैक्ट हंट कर लेता हूँ अपने के लिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आया हूँ एंड मैंने आर्टिफैक्ट हंट नहीं करा है अभी तक। तो यहाँ पे गाइज मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था कि मैंने सोचा यहाँ पे जो एरिनोज है वो मेरे को मारने के लिए आ रहा है, पर गाइज ये एरिनोज नहीं, ये अपन का ही Dung beetle है। तो गाइज यहाँ पे मैंने Dung beetle को इक्विप कर लिया है। तो फटाफट से गाइज ऐसे करते हैं, हम अपयाली केव से बाहर निकलते हैं एंड गाइज सीधा मिलेंगे हम आपको अपने बेस में। तो सबसे पहले गाइज मैं ऐसे करता हूँ, इस Dung beetle को बहुत सेफली अपने केव से बाहर निकालूंगा गाइज, क्योंकि अगर आपने कोई भी क्रिएचर टेम कर लिया एंड उसके सामने गाइज कोई भी ऑर्थो हो गया, एरिनोज हो गया या फिर टाइटन बोआ गलती से भी गाइज केव के अंदर स्पॉन हो गया, तो आपका जो Dung beetle है वो तो गया गाइस, उसका बचना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है। तो मैंने डिसाइड करा कि यार फटाफट से इसको केव से बाहर निकालते हैं एंड गाइस उसके बाद मैं सीधा इसको रिकॉल कर दूंगा। तो चलिए गाइस फटाफट से ऐसे करते हैं, यहाँ पे से बाहर निकलते हैं। एंड ये बाहर निकलने में गाइस काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टीज होती है एंड काफ़ी ज़्यादा बार तो गाइस मैं, मैं भी रास्ता भूल जाता हूँ। तो ऑलमोस्ट गाइस मैं ऑलमोस्ट सही रास्ते में हूँ, 80% गाइस मैंने रास्ता कवर कर लिया है। तो अब एक दो मोड़ और काटने पड़ेंगे और सीधा गाइस मैं इस केव से बाहर।
तो जी हाँ गाइज़, यहाँ पे मैं केव से तो बाहर निकल चुका हूँ। एंड यहाँ पे गाइज़ सबसे पहले तो मैं इसको ड्रॉप करूँगा। तो अभी तक तो गाइज़ मैं बाहर नहीं निकला। एंड यहाँ पे I think रात भी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। तो देखते हैं, अभी मेरा पैटर्नोडॉन है जो गाइज़ वो मेरे को शो होने लगा है। तो जी हाँ गाइज़, यहाँ पे मैं ऑलमोस्ट बाहर पहुँच चुका हूँ। तो फटाफट से ऐसे करते हैं गाइज़, इस Dung beetle को थ्रो करते हैं नीचे एंड विसिल बजा के गाइज़ स्टॉप कर देंगे। अगर मैं स्टॉप नहीं करूँगा तो ये गाइज़ Dung beetle है ना जो, इसके पैर कभी एक जगह में खड़े नहीं रहते, ये स्लोली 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 करके गाइज़ यहाँ पे से निकल जाएगा। तो गाइज़ सबसे पहले मेरे को इसको स्टॉप करना पड़ेगा। एंड गाइज़ अपना पैटर्नोडॉन पकड़ के सीधा मैं निकलूंगा अपने बेस में। तो फाइनली गाइज़ यहाँ पे मैं अपने पैटर्नोडॉन में बैठ चुका हूँ। एंड गाइज अब मिलते हैं हम आपको सीधा बेस पहुँचने के बाद। तो गाइज बेस पहुँचने में अराउंड 10 से 15 मिनट तो गाइज इजीली लग जाएगा। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मैं अपने बेस में पहुँच चुका हूँ। तो गाइज फटाफट से नीचे उतरेंगे एंड सबसे पहले गाइज हम अपने Dung beetle को जो है वो रिक्वेस्ट करेंगे एंड देखते हैं गाइज कि वो पोटी करने का इसका प्रोसीजर कैसा है। अगर गाइज अब भी हमें पता नहीं चलेगा क्योंकि मेरे को इसका डंक चाहिए, उससे गाइज मैं फर्टिलाइज़र बनाने वाला हूँ। तो गाइज अभी अगर मेरे को पता नहीं चला कि इसका हमें डंक किस तरीके से मिलेगा तो गाइज डेफिनेटली मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डेफिनेटली गाइज 101% आपको बता दूंगा। तो गाइज जितना भी मेरे को सामान मिला है वो मैं ऐसे करता हूँ, यहाँ पे गाइज जितने भी मैंने स्टोरेज बॉक्सेस बना के रखे हुए हैं गाइज उनके अंदर रख दूंगा। तो गाइज यहाँ पे मैंने एक डिलोपस का एग चुरा लिया था, जो कि डिलोपस गाइज इधर उधर एवें घूमते रहते हैं ना गाइज, उनका उठा लिया था। तो मैंने सबसे पहले गाइज, क्योंकि मेरे को अभी इनके एग्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है गाइज, यहाँ पे मेरे को केबल्स वगैरह बनाने पड़ेंगे। तो मेरे को जितने भी गाइज, अ, क्रिएचर्स वगैरह होते हैं ना, तो मैं उनका गाइज ऑलमोस्ट सबका एग्स कलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे गाइज देख सकते हो। तो फटाफट से गाइज ऐसे करते हैं, हम इसको रिक्वेस्ट कर लेते हैं एंड अराउंड 2-4 मिनट तो लग ही जाएंगे गाइज उसको यहाँ पे पहुँचते पहुँचते। तो गाइज यहाँ पे ऑलमोस्ट रिक्वेस्ट कर लिया, अब देखते हैं गाइज कि कब तक ये पहुँचता है यहाँ पे। तो फाइनली गाइज यहाँ पे I think पहुँचा नहीं गाइज, अब भी नहीं पहुँचा, मे बी इसको दोबारा से रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। वैसे गाइज मेरे पास ऑप्शन तो आया था कि तुम्हारा जो Dung beetle है वो हमने टेलीपोर्ट कर लिया है, पर गाइज अभी तक वो टेलीपोर्ट नहीं हुआ। I think guys उसको दोबारा से रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। तो चलिए गाइज फटाफट से ऐसे करते हैं, दोबारा से उसको रिक्वेस्ट करते हैं एंड देखते हैं गाइज कि वो पहुंचता है या नहीं पहुंचता। तो गाइज ऑलमोस्ट थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ज़्यादा वेट गाइज मैं आपको कराऊंगा नहीं। एंड देखते हैं गाइज। चलो फाइनली गाइज यहाँ पे मैंने उसको रिक्वेस्ट कर लिया है। तो ऑलमोस्ट गाइज I think हमारा जो Dung beetle है वो यहाँ पे पहुँच चुका है। नहीं नहीं नहीं, अब पहुँच जाएगा गाइज। तो फाइनली गाइज यहाँ पे अपन का Dung beetle है जो वो अपने बेस में पहुँच चुका है। तो फटाफट से गाइज सबसे पहले हम इसको जो है एक्सपॉयल मीट खिला देते हैं एंड जो इतना भी गाइज इसका पेट है ना वो ऑलमोस्ट फुल करके रखेंगे क्योंकि हमें इसका डंक चाहिए।
जो गाइस सोने का कीमत है ना, वो इसका भी ढंग का कीमत है। लिटरली गाइस मजाक कर रहा हूँ, सीरियस मत लेना गाइस। तो सबसे पहले गाइस इसको मैं गिराता हूँ एंड अपने गाइस क्लोसेट में चलते हैं फटाफट से, एक्सपॉयल मीट देखते हैं गाइस कि कितना, अराउंड 27 एक्सपॉयल मीट है। तो फटाफट से गाइस इसको ऐसे करते हैं, हम फीड कराते हैं एंड देखते हैं कि हमें पोटा मिलता है या नहीं मिलता है इसका। तो गाइस यहाँ पे मैंने जो स्पॉयल मीट था उसका ऑलमोस्ट इसकी इन्वेंट्री में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो गाइस यहाँ पे मैं फीड करा रहा हूँ उसको। तो जी हाँ गाइस ऑलमोस्ट मैंने सारा मीट तो फीड करा दिया है, अभी तक ये पोटा नहीं कर रहा है। तो ये पोटा कब तक करेगा? ओए पोटी दे बे। तो I think guys यहाँ पे ये थोड़ा सा गुस्सा हो गया है, लिटरली हमें पोटी नहीं दे रहा है। एक तो भीखो भीख मंगो की तरह पोटी मांग रही है, पोटी देने में भी गाइस लिटरली काफ़ी ज़्यादा भाव खा रहा है। तो चलिए गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड मन करे तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं गाइस हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye. And maybe guys अपन लोग जो नेक्स्ट वीडियो में वो Farming करेंगे एंड वो सीड्स हम कैसे कलेक्ट करते हैं तो गाइस आपको मैं बताऊंगा वो नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye guys and have a nice day. बस भाई लोगों अपना ऐसे Support बनाए।